Hello, I am MS chauhan. तो today we are discussing about class twelfth physics. तो हमने class twelfth physics की board exam में मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से बनेंगे तो वो हम डिस्कस करने हैं। हमने पहले यूनिट कर ली है, दूसरी यूनिट कर ली है, आज हम डिस्कस करेंगे यूनिट थर्ड। तो यूनिट थर्ड है आपकी magnetic effect of current and earth magnetism. तो ये दो पार्ट्स में है, लेकिन हम इसे एक ही यूनिट में इसके जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें हम आज देखेंगे कौन-कौन से board exam में आपके में इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Question number first, question number first क्या कहता है, ये आपके लिए बेसिक है, बेसिक इंफॉर्मेशन आपको पता रहनी चाहिए चैप्टर के में। तो ये है स्टेट द फॉलोइंग रूल। आपको ये रूल्स हैं उन्हें स्टेट करना है कि क्या होता है, इनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है। तो पहला रूल कहता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। तो what is the Fleming's left hand rule क्या होता है, तो ये आपको बताना है। सेकंड है आपका Fleming's right hand rule. Right hand rule क्या होगा फ्लेमिंग्स का। थर्ड पे है राइट हैंड थंब रूल। तो राइट हैंड थंब रूल क्या रहेगा, तो आपको खाली थंब रूल बताना है। Right hand thumb rule, thumb वाला, इसमें लेफ्ट हैंड है और इसमें थंब है, यहाँ पे ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। तो इसे हम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन के लिए लगाते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, तो वो आपको जानना। फोर्थ है यहाँ पे clock screw rule. Clock screw rule क्या होता है और आपको जानना है कि क्लॉक रूल क्या होगा, क्लॉक रूल क्या होगा। Second question, what is the Biot Savart law. ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स। तो what is the Biot Savart law, Biot Savart law क्या होता है, ड्राइव इट्स एक्सप्रेशन, आपको इसके लिए एक्सप्रेशन निकालना मैथमेटिकली क्या निकल के आएगा, एंड राइट वेक्टर फॉर्म, इसकी आपको वेक्टर फॉर्म में लिखना है। नेक्स्ट है आपका third question, state and proof Ampere circuital law. ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में मिलता है आपको। तो आपको स्टेट करना है एम्पियर सर्किटल लॉ क्या होता है और फिर उसे मैथमेटिकली प्रूफ करना है डेरिवेशन इसके लिए। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन, एक्सप्लेन, आपको ये एक्सप्लेन करने हैं। पहला है वेलोसिटी वेक्टर। वेलोसिटी वेक्टर क्या होता है इसके बारे में आपको जानना है। सेकंड है moving particle in a circle, यदि कोई पार्टिकल किसी सर्किल में मूव कर रहा है तब उसके लिए कंडीशंस क्या होती हैं, यानी कि आप सिंपली कह सकते हैं बोर्स मैग्नेटॉन। तो बोर्स मैग्नेटॉन क्या होगा, इसका हम यूज़ करते हैं हम साइक्लोट्रॉन के लिए। तो साइक्लोट्रॉन बेसिकली है नहीं चैप्टर्स में, सिलेबस में, तो आपको बोर्स मैग्नेटॉन इसका प्रिंसिपल जनरली बस एक्सप्लेन इन्फॉर्मेशन के उसके हिसाब से आपको याद रखना है। थर्ड है आपका current loop as a magnetic dipole, जो करंट लूप है मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव करता है, तो वो आपको बताना क्या होगा। नेक्स्ट अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है कि what do you mean by the force on a straight conductor in a magnetic field. यदि कोई कंडक्टर स्ट्रेट कंडक्टर है मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है तो उस पर फोर्स क्या एक्ट होगी।
फिर आपको also explain the Lorentz force, तो लॉरेंज फोर्स क्या होती है उन्हें आपको एक्सप्लेन करना है। Second next question, derive the expression for torque. आपको टॉर्क के लिए एक्सप्रेशन निकालना है acting on a current carrying loop. कोई सर्कुलर लूप है उस पर यदि टॉर्क एक्ट होता है तो आपको उसके लिए डेरिवेशन निकालना है कि वो कितना एक्ट होगा, या फिर आपको सर्कुलर लूप में पूछे या फिर वो रेक्टेंगुलर फ्रेम के लिए टॉर्क के लिए भी पूछ सकता है। तो आपको दोनों रखने हैं, सर्कुलर लूप के लिए भी और रेक्टेंगुलर फ्रेम के लिए भी आपको दोनों जगह टॉर्क की ज़रूरत पड़ेगी। Next question number seven, with the help of M C G. M C G होता है हमारा मूविंग कॉयल गैल्वेनोमीटर। तो इसकी आपको हेल्प से क्या करना है, how will you convert galvanometer into the voltmeter. तो किस तरह से आप गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करोगे या फिर गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कनेक्ट करोगे। तो उनमें से आपको ये पूछेगा, या तो गैल्वेनोमीटर के लिए पूछेगा या फिर एमीटर के लिए पूछेगा, लेकिन आपको दोनों करके चलने पड़ेंगे। जो आपको पूछे वही एग्जाम में आपको आंसर करना है। नेक्स्ट है what is the magnetic force. Magnetic force क्या होती है, तो जो यहाँ पे डेरिवेशन निकल के आएगा F is equal to Q V B sine theta, तो ये आपकी मैग्नेटिक फोर्स होंगी। तो derive the expression for force between two parallel wire. दो यदि पैरेलल वायर हैं इस तरह से तो उनमें फोर्स किस तरह से एक्ट होगी। गिव इट्स नेचर, उसका आपको नेचर बताना है कि नेचर ये अट्रैक्टिव होगी नेचर में या फिर रिपल्सिव होगी। And define the one ampere, तो जो डेरिवेशन आएगा उसके बेस पे आपको वन एम्पियर की यहाँ पे डेफिनेशन देनी होगी। तो जिस तरह से आपको एग्जाम में पूछा है क्वेश्चन उसी तरह से आपको आंसर करने होंगे। तो आइए नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है कि define the following parameters of earth magnetism. तो ये आपका सेकंड अगले चैप्टर से लिया गया है अर्थ magnetism से। तो यहाँ से बस एक क्वेश्चन ही बनता है मोस्टली। तो इसमें आपको डिफाइन करना है इन पैरामीटर्स को, अर्थ के magnetism के पैरामीटर्स कह दो या फिर आप एलिमेंट्स कह दो। तो क्या है वो, पहला है हमारा angle of inclination. Angle of inclination क्या होता है वो आपको डिफाइन करना है। सेकंड है आपका angle of declination. Angle of declination क्या रहेगा। और थर्ड पे है horizontal component of magnetic field यानी कि बी एच, ये क्या होता है, तो आपको इन्हें डिफाइन करना है। फिर आपको बताना also derive the relation between them, और आपको रिलेशन निकालनी है इनके बीच में क्या होगी। तो ये आपको क्वेश्चन नंबर टेन नाइन करना है। नेक्स्ट करते हैं question number ten, what is the Biot Savart law. फिर आ गया आपको बायो सावर्ट लॉ की खाली यहाँ पे आपको डेफिनेशन देनी है कि डेफिनेशन क्या होगी। ड्राइव, फिर आपको ड्राइव करना है, derive the expression for magnetic field. Magnetic field के लिए आपको मैथमेटिकली डेरिवेशन निकालना है। किस केस में, at the centre of the circular loop. यदि सेंटर पे कोई पार्टिकल है तो उसके लिए आपको बी क्या रहेगी, तो ये निकालना आपको। या फिर इस तरह से पूछ सकता है, ये, ये आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, at the axis of the current carrying circular loop, circular loop की एक्सिस पर क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड, तो आपको ये बायो सावर्ट लॉ की हेल्प से यहाँ पे आपको निकालना है। तो नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो क्वेश्चन नंबर क्या कहता है कि स्टेट एम्पियर्स लॉ, आपको स्टेट करना है एम्पियर सर्किटल लॉ या फिर एम्पियर्स लॉ, उसको डिफाइन करना है। बाय यूजिंग इट, आपको एम्पियर्स लॉ को यूज़ करना है। How will you find the magnetic field, आपको मैग्नेटिक फील्ड के लिए डेरिवेशन निकालना पड़ेगा इन ए टॉरॉयड। टॉरॉयड के लिए आपको किस तरह से निकालेंगे, आप ड्राइव किस तरह से करेंगे। तो इसमें ये भी आ जाता है टॉरॉयड में आप इनसाइड क्या होती है मैग्नेटिक फील्ड, आउटसाइड क्या होती है और ऑन द सरफेस क्या होगी। तो ये आपको तीनों केस यहाँ पे ड्राइव करने पड़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फाइव मार्क्स में आपके में आ सकता है। या फिर ये क्वेश्चन नहीं होगा टॉरॉयड, तो यहाँ पे ये भी हो सकता है कि in a infinite long straight wire, तो लॉन्ग स्ट्रेट वायर में किस तरह से आपको निकालेंगे with the help of Ampere circuital law. तो इसमें भी आपके तीन ही केस बनते हैं। तो इन दोनों क्वेश्चन ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा आप जान लीजिए, जैसे यहाँ टॉरॉयड है तो या एक या दो नंबर में आपको सोलेनॉइड के बारे में भी पूछ सकता है, तो सोलेनॉइड को आप देख के चलना। लास्ट में हम आपको ये गिफ्ट के तौर पे दे रहे हैं कि आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन तो मिलना ही मिलना है, तो इसे आप करके चलना। Explain the M C G, M C G यानी कि मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर। तो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर क्या होता है, इसका प्रिंसिपल क्या होगा, आपको प्रिंसिपल बताना है, इसकी कंस्ट्रक्शन बतानी है एंड वर्किंग, और वर्किंग बतानी है with the help of neat and clean diagram. आपको इसमें डायग्राम का ध्यान रखना है स्पेशली। तो उसने बोला नीट एंड क्लीन डायग्राम अच्छे होंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे इसमें, तो आपके मार्क्स कट नहीं होंगे। Also discuss the sensitivity of the M C G, M C G की आपको सेंसिटिविटी बता, बतानी है क्या होगी। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन कीजिए। Thanks, be happy, do practice.